Hello friends, Zeeshan wood planet पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि आरी में ठीक तरीके से धार कैसे लगती है। मैंने बहुत सारे कारपेंटर भाइयों को देखा है, वो आरी में धार लगाते समय कुछ खास बातों का बिल्कुल ध्यान नहीं रखते। जैसे आरी के दांत छोटे बड़े भी होते हैं और ऊंचे नीचे भी होते हैं। जब उन्हें धार लगाना होती है तो वो क्या करते हैं, आरी उठाते हैं और सीधे धार लगाना शुरू कर देते हैं। दोस्तों, ये तरीका बिल्कुल गलत है, क्योंकि कुछ खास बातें ऐसी हैं जिनका हमें आरी में धार लगाते समय ध्यान रखना पड़ती हैं। तो वो ख़ास बातें क्या हैं, वो ही हम आज की इस वीडियो में देखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब कर लें, ताकि आगे आने वाली हमारी अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, हमने आरी में धार लगाने के लिए जो हमें जो ठिया बनाना है जिसमें हमारी आरी बंधेगी, वो आरी बांधने के लिए हम पहले इसमें एक ठिया बनाएंगे। तो मैंने तीन लकड़ी ले ली है, ये जो दो हैं एक साइज की हैं, और इस पे मैंने एक ये जो साइकिल के ट्यूब की रबड़ दिख रही है, ये रबड़ मैंने इस पर लगा रखी है। वो इसलिए जब हम इसमें अपनी आरी दबाएंगे तो हमारी आरी ठीक से दब जाएगी। ठीक है, तो पहले तो हम इसको इस तरीके से एक एल बना लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, ये हमने अपना एल बना लिया है एक। ठीक है, अब इसको हम अपने जो काम करने वाली बेंच है, जो ठिया होता है, उसमें इसको यहाँ फिक्स कर देंगे। ये हमने अपनी आरी इस ठिए में बांध दी है। ये हमने यहाँ से इसमें स्क्रू लगा दिया है, स्क्रू लगा के टाइट कर दिया है, और दूसरी तरफ हमने इसमें एक क्लिप से इसको बांध दिया है, शिकंजी से बांध दिया है। ठीक है
दोस्तों, आरी में धार लगाने के लिए सबसे पहला जो ज़रूरी काम है अब हम वो करेंगे। एक हम पुराना तिकोरा ले लेंगे और उस तिकोरे से हमारी आरी के जो ऊंचे नीचे दांत हैं हम उनको एक बराबर करेंगे। इस तरीके से हम इस पर तिकोरा फिराएंगे, जिससे हमारी आरी के जो ऊंचे दांत होते हैं वो घिस जाते हैं और सारे दांत एक लेवल हो जाते हैं।
दोस्तों, तिकोरा फिराने से हमारी आरी के जो भी छोटे बड़े दांत थे वो लगभग एक बराबर हो चुके हैं। जैसे हमारा ये दांत ऊंचा था ये घिस गया, एक ये ऊंचा था ये घिस गया, ये दांत छोटा था तो ये बच गया। ठीक है, इसी तरीके से जो भी ऊंचे दांत थे वो सारे घिस गए और जो नीचे दांत थे वो रह गए।
अब हम धार लगाते समय क्या ध्यान, अब हमें धार लगाते समय ये बात ध्यान रखनी है कि जो भी हमारे घिसे हुए दांत हैं उनको हमें इतना घिसना है जो कि हम, जो हमारे ऊपर सतह घिसी हुई है वो घिस के हमारे जीरो हो जाए, यानी हमारे यहाँ हमारे आरी के जो दांत हैं यहाँ पे नोक बन जाए, ठीक है। हमें इसको इतना घिसना है। और जो हमारा आरी का बगैर घिसा हुआ दांत है जैसे ये, इसको हमें कम घिसना है, मतलब इसको ना के बराबर घिसना है, ठीक है। दोस्तों हमें ये ध्यान रखना, बहुत से लोग तिकोरा जो है इस तरीके से ऐसे करके चलाते हैं, ऐसे नहीं चलाता, यहाँ रख, उठा उठा के इसको यहाँ रखा और इस तरीके से घिसा, फिर इसको उठा के वापस लाएंगे, फिर यहाँ रखेंगे और फिर इस तरीके से घिस देंगे, फिर उठा के वापस लाएंगे, फिर इस तरीके से घिस देंगे, ठीक है। तो हमें ये ऐसे उठा के ही लाना है, ऐसे करके हमें इस तरीके से नहीं चलाना है, ये इससे हमारा आरी में धार भी ठीक नहीं लगेगी और तिकोरा भी हमारा ख़राब हो जाता है, ठीक है। दोस्तों हम इस पर ऐसे ही रफली धार लगा रहे हैं। पहले हमारे जो ऊंचे नीचे जो दांत थे हम उनको एक बराबर करेंगे। जब ये दांत हमारे एक बराबर हो जाएंगे उसके बाद हम इसमें बेल डालेंगे, ठीक है। बेल डालने के बाद फिर हमारी फाइनल धार लगेगी इसमें। दोस्तों ये आरी के जो दांत हैं ये हमने सब अब एक बराबर कर लिए हैं। जो दांत हमारे ऊंचे थे उन्हें घिस के हमें लेवल में लाना था। अब फाइनल धार इसमें लगाने से पहले हम इस आरी में बेल डालेंगे, ठीक है। दोस्तों हमने एक रंदे की तेक ले ली है, इसमें हमने यहाँ पे आरी से कट मार लिया है। इसी कट से हम आरी में जो है अपनी बेल डालेंगे, ठीक है। दोस्तों बेल डालने के लिए मैंने आरी को फिर से अपने उसी ठिए में बांध दिया है। बहुत से लोग जो हैं हैंडल की तरफ से बेल्ट डालना शुरू करते हैं, लेकिन सही तरीका यह है कि हम आरी के पीछे की तरफ से ये बेल्ट डालते हुए इस तरीके से लाएंगे, ठीक है। अब इस रंदे की तेग की मदद से हम इसमें पहला दांत मोड़ेंगे अपने राइट हैंड की तरफ, ठीक है दोस्तों। उसके बाद हम एक दांत छोड़ देंगे और दूसरे दांत को पकड़ के उसको लेफ्ट हैंड की तरफ मोड़ देंगे, फिर एक छोड़ के फिर हमने राइट हैंड की तरफ मोड़ देंगे। इसी तरीके से एक छोड़ के एक लेफ़्ट, एक छोड़ के एक राइट, इसी तरीके से हम अपनी पूरी आरी में बेल्ट डाल देंगे, ठीक है फ्रेंड्स। ये इसी तरीके से
मैं अपनी पूरी आरी में बेल डाल दूँगा। और बेल डालते समय ये बात ध्यान रखें कि हमारे दांत जो हैं जितने इधर को हम मोड़ते हैं उतने ही इधर मोड़ें। अगर कम ज़्यादा मोड़ेंगे तो उससे ये होगा कि हम जिधर दांत ज़्यादा मोड़े हुए होंगे हमारी आरी लकड़ी काटते समय उधर ही ज़्यादा भागेगी। ठीक है फ्रेंड्स। और बहुत से लोगों के दिमाग में ये भी सवाल आता होगा कि बेल जो है धार लगाने से पहले डालें या बाद में। तो दोस्तों बेल जो है धार लगाने से पहले ही डालना चाहिए, क्योंकि जब हम धार लगाने के बाद बेल डालते हैं तो ये आरी जो हमारा ये तेग में कट लगा हुआ है इसकी वजह से इसकी धार जो है ख़राब हो जाती है। तो मैं इस पर एक बार रफली धार मार चुका हूँ, जो हमने दांत ऊंचे थे वो एक बराबर करने के लिए। अब उसके बाद मैं बेल डाल रहा हूँ और बेल डालने के बाद में फाइनल धार लगाऊंगा। ये हमारी बेल इसमें पड़ गई, ठीक है। अब इसके बाद हम इस पर फाइनल धार लगाएंगे। अब इस धार में हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस हमें इस, इसको ऐसे दो बार घिसना है इस तरीके से। लेकिन एक बात का ध्यान रहे कि इसमें तिकोरा हम इस तरीके से बिल्कुल नहीं चलाना है हमें ऐसे, इससे हमारा तिकोरा और आरी दोनों ख़राब होते हैं, ठीक है। तो हमें बस इसको दो बार एक घिस्सा, एक मतलब एक दांत में दो बार घिस्सा मारना है, ठीक है, इस तरीके से। और ये धार हमारी फाइनल लगती हुई जा रही है। कोई दांत में अगर थोड़ी बहुत कमी लगे तो उसको हमें सही करते चलना है, ठीक है।
दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है कि आरी में धार लगाने के लिए जो भी ज़रूरी बातें होती हैं वो सारी आपको बताऊं, लेकिन फिर भी अगर कहीं कोई बात या कुछ काम ऐसा रह गया हो जो आरी में धार लगाने के लिए ज़रूरी है तो फ्रेंड्स मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, ठीक है।